ये देखिए गाइस, हमारी मूली की मुरौरी या फिर मूली की कचौड़ियाँ भी कह सकते हैं, जो कि हमने चावल के आटे से बनाई है। ये खाने में बहुत टेस्टी है। देखिए पास से भी दिखा रहे हैं, देखने में ये कितनी अच्छी और यम्मी लग रही है। तो चलिए बनाते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देख लिए, दो कटोरी हमने लिया हुआ है चावल का आटा और ये हाफ कटोरी धनिया, दो मीडियम साइज़ की मूलियाँ। तो देखिए इनको हम छील करके महीन बड़ा बड़ा रफली कट कर लेंगे और ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए ये देखिए ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लिया है हमने। और ऐसे देख लेंगे कि हमारे कोई लंग्स या कुछ तो नहीं रह गया इसमें टुकड़े। अगर टुकड़े या लंग्स कोई रह गया है तो उसको आप निकाल दें या फिर फिर से ग्राइंड कर लें, क्योंकि अगर वो नहीं निकालेंगे ना तो पूड़ियाँ बनाने में दिक्कत करेगा। तो ये देखिए हमने दो स्पून ले लिया है ऑयल। आप जो भी ऑयल खाते हो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए इसमें हम डालेंगे एक स्पून के करीब ज़ीरा। इसको हम चटकने देंगे अच्छे से। और अब देखिए हींग डाल रहे हैं चार से पाँच पिंच, क्योंकि चावल चावल की कचौड़ियाँ बनाएं या किसी और की कचौड़ियाँ, उसमें हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इस वजह से ये देखिए हमने एक स्पून ले रखा है अजवाइन, इसको भी हम मसल कर डालेंगे। तो इसको भी भून लेंगे। जब ये सारी चीज़ें चटक जाएंगी, अच्छे से भुन जाएंगी, तब हम डालेंगे इसमें अपनी पिसी हुई मूली। ये देखिए पिसी हुई ग्राइंड मूली, आप इसे कद्दूकस करके भी ले सकते हैं, मगर कद्दूकस करने से ना उसमें आस पूड़ी कचौड़ियाँ बनाने में थोड़ा बहुत रेसे निकल आते हैं, उस वजह से दिक्कत होती है। तो ये देखिए एक कटोरी ले लिया है पानी, क्योंकि चावल का आटा हमारा लगभग लगभग दो कटोरी है, तो ये एक कटोरी हुआ हमारा मूली का पेस्ट और एक कटोरी पानी, तो ये दो कटोरी हो गया है। तो इसको ये देखिए ये एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च, आप मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। गाइस लहसुन और प्याज भी इसमें ऐड कर सकते हैं ग्राइंड करके, मगर हमने नहीं ऐड किया क्यों क्योंकि हम चाहते थे इसमें मूली का ही फ्लेवर अच्छे से आए। तो ये देखिए हमने मिर्च और अदरक इसमें चॉप कर ली है, चॉप नहीं हो रहा था इसमें हरी धनिया भी ऐड कर ली, तो हरी धनिया भी चॉप हो चुकी है अच्छे से। तो इसको हम इसमें मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जब ग्रीन ग्रीन दिखेगा ना तो वो थोड़ा सा अच्छा आएगा, इसीलिए। तो ये देखिए इसको हमने पका लिया है, मूली को थोड़ा सा बॉयल कर लिया। अगर आप कद्दूकस करके ऐड करते हैं तब भी थोड़ा सा आप बॉयल कर लें, जिससे कि पानी इसमें निकल जाए। अभी हमने नमक नहीं ऐड किया है, तो ये चावल के आटे को डालेंगे धीरे धीरे और फ्लेम को बिल्कुल बंद कर दिया है, क्योंकि क्योंकि इसमें लंग्स ना पड़े। तो अच्छे से हम चावल को मिला लेंगे आटे को। उसके बाद में हम ये देखिए दूसरी कटोरी भी ले लिया आटा, हमने लगभग आधा आटा इसमें ऐड किया हुआ। देखेंगे कि हमारा आटा कितना लगेगा, तो इस तरह से मिलाते हुए देख लेंगे।
और ये देखिए गाइस, हम इसमें सारा का सारा आटा डाल देंगे, यानी दो कटोरी आटा हमने लिया था चावल का, वो सारा इसमें ऐड हो चुका है। तो अब डालेंगे इसमें हम नमक, क्योंकि मूली जो है ना वो पानी छोड़ती है, तो ये सारे चीज़ें मिला करके फिर नमक ऐड करेंगे। तो अगर पानी छोड़ देगी जितना मूली पेस्ट, तो उसको हम पका सकते हैं साथ में। आप चाहें तो आप मूली उबालते समय, जब बॉयल हमने मूली की थी तभी हम नमक ऐड कर सकते थे, लेकिन उसकी नमक की क्वांटिटी नहीं हमें पता लगेगी, इसीलिए हमने आटा को मिक्स किया, उसके बाद में नमक की क्वांटिटी नमक की क्वांटिटी पता चल गई। तो अब इसमें हम देखिए, ये हमने एक मिनट के लिए पका लिया था इसको। उसके बाद में ये तुरंत बहुत ज़्यादा गर्म था, इसलिए हमने ढक करके पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया, जिससे कि हमारा ठंडा हो जाए, छूने लायक हो जाए। तो ये छूने लायक हो चुका है। तो ये देखिए, हम इसमें हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसको मसलते हुए इसको डो की तरह कर लेंगे। तो ये गाइस डो की तरह करना है, लेकिन ये सब काम गर्म में ही करने हैं, वरना डो लगाने में दिक्कत होगी। तो ये देखिए, चकला ले लिया है हमने, चकले में हमने थोड़ा सा ऑयल लगाया है और इसमें हम इससे हम थोड़े से बड़े आकार की लेंगे लोई, जैसे थोड़ा सा बड़ा होता है उसी तरह से। ये देखिए, उसको ले करके हम हल्के हाथों से इसकी लोई बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। तो चावल का आटा है, इस वजह से उसको हल्के हाथों से बनाना है, नहीं तो ये हमारा क्रैक होगा, आसपास से फट जाएगा। तो इसको बेलन में भी देखिए हमने ऑयल लगा लिया है। तो अब धीरे धीरे से हम इसे बेलेंगे। आप चाहें तो आप सूखा आटा भी स्प्रेड कर सकते हैं इस पर। तो ये देखिए इस तरह से हमने बेल लिया है अच्छे से। तो अब देखिए इसमें हम एक लेंगे ग्लास जिसकी कोर थोड़ी सी तेज़ होगी, और नहीं तो आप कुकी कटर भी ले सकते हैं, उससे भी कट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने इस तरह से कट कर लिया है। और ये देखिए गाइस, देखिए कट करने से ये होगा ना कि एकदम से अच्छा इवन बनकर आएगा और बढ़िया बनेगा, ठीक है। तो इस तरह से कट कर लिया है, इसी तरह से बना करके सारे हम रख लेंगे। तो ये देखिए इसकी मोटाई भी देख सकते हैं आप कितनी है। तो इसी तरह से हम बना करके रख लेंगे। ये देखिए गाइस, हमने एक तरफ कढ़ाई में ऑयल लगा रख दिया था, तो इसको हम धीमे फ्लेम पर पकाएंगे। देखिए हीट अच्छी आ रही है, तो अब इसमें हम धीरे धीरे से ऐड करेंगे। ये देखिए गाइस, अच्छे से जितनी क्वांटिटी में आ जाएगा हम उतनी क्वांटिटी में से इसमें ऐड करेंगे और लगभग एक मिनट के लिए हम बिल्कुल टच नहीं करेंगे। जब ये हमारी फूल कर ऊपर आ जाएंगी तभी हम इनको टच करेंगे, क्योंकि ये चावल की हैं, अगर आपने ज़्यादा उलट पलट किया तो ये टूट भी सकती हैं। तो ये देखिए ऐसे हल्के हल्के हाथों से रोटेट कर देंगे और अभी देखिएगा फूल कर सारी ऊपर आ जाएंगी, तब हम इन्हें पलट देंगे। देखिए आने लगी हैं फूल कर, तो ये देखिए धीरे धीरे से पलटने लगेंगे। ये देखिए ये देखिए, इसी तरह से धीरे धीरे सारी हम पलट देंगे और फ्राई कर लेंगे। इन्हें गोल्डन फ्राई करेंगे। आप जितनी क्रिस्पी चाहते हैं आप उतनी देर फ्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और हल्की सी नरम चाहते हैं तो हल्का थोड़ा सा कम फ्राई करिए। तो ये देखिए हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं, तो इनको हम निकाल लेंगे। गाइस देखिए, देखते रहिएगा, छोड़ कर जाइएगा नहीं, क्योंकि एक तरीका और हम बताएंगे कि अगर बिल नहीं रही हूँ आपसे कचौड़ियाँ ये, तो आप दूसरे तरीके से भी बना सकते हो, जो कि बहुत ईजी है। देखिए हर एक कचौड़ी हमारी फूल कर आ रही है कितनी अच्छे से, तो आप ये सब देख सकते हैं, सारी की सारी कचौड़ियाँ फूल कर आ रही हैं। तो ये देखिएगा हम दूसरा तरीका बता रहे हैं। तो ये देखिए छोटी सी नींबू के आकार की बॉल ली और हल्का सा राउंड राउंड करके कर लिया, जैसे नींबू होता है उसी तरह से गोल गोल करके हाथ से करेंगे चपटा। तो जितनी मोटाई हमको चाहिए, ये देखिए इसी मोटाई हमें चाहिए, हम उसी हिसाब से हाथ से पतला कर लेंगे, किनारों को सही करते हुए कर लेंगे चपटा। तो देखिए अच्छे से हमारी हो गई है। तो इस ये देखिए गाइस हमने हथेली से भी बढ़ा ली है पूड़ी को। तो इसी तरह से हम इनको भी पकाएंगे। ये देखिए हथेली वाली भी हमारी फूल कर आ गई हैं। तो ये देखिए गाइस सारी की सारी फूली हुई हैं। तो ये यम्मी टेस्टी बनकर तैयार है हमारी मूली की मुरौरी की मुरौरी। तो आप देख सकते हैं ये गाइस बच्चों को या बड़ों को सबको बहुत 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 ज़्यादा पसंद आती हैं। इन्हें आप 5 दिन तक रख करके खा सकते हैं। आप सफ़र में जाएं तब भी खा सकते हैं, ले जा सकते हैं साथ में, और ये ख़राब नहीं होती है जल्दी। तो यम्मी टेस्टी लगने वाली ये मुरौरी आज की हमारी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। और अपने कमेंट में हमें ये ज़रूर बताएं कि हम आप लोगों के लिए आगे आने वाले कौन सी रेसिपी लेके आएँ। तो प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।